जो अपने पास क्या है भाई, एक तो आपके पास ए सेट है, define a relation from A to A, यानी कि ए सेट से ए सेट पे ही डिफाइन है, ठीक है। और यहाँ पे relation है वो आपको दिया हुआ है कि एक्स वाई है, y equal to x plus one है, ठीक है। तो यहाँ से जो अपने पास पहले तो सॉल्यूशन, और देखिएगा कि इसमें पूछा क्या है, पहले तो अपने को क्या है भाई इसका, यानी कि अपने को एक relation यूज़ करना, जो एरो वाली फॉर्म है वो बनानी है, ठीक है, ड्रॉ करनी है। और write down the domain, codomain and range of R. R यहाँ पे कोई रियल नंबर नहीं है, एक relation है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। अब चलिएगा, अब चलते हैं अपने पास। तो यहाँ से अपने पास एक तो ए सेट दिया हुआ है भाई, ए सेट क्या है, वन टू थ्री फोर और फाइव और सिक्स है, ठीक है। यहाँ पे अब दूसरा जो सेट है आपका वो है आपके लिए यहाँ पे, यानी कि relation क्या डिफाइन है आपको, यहाँ से relation है x y such that x plus का वाई इक्वल टू, यहाँ से देखिएगा कि जो एक्स और वाई है वो क्या है, सच दैट यहाँ पे वाई इक्वल टू क्या है, एक्स प्लस का वन है, ठीक है। और जो यहाँ से एक्स और वाई आ रहे हैं वो अपने पास ए सेट में से आ रहे हैं, ठीक है। और भी अच्छी तरीके से लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से आपको देखिएगा कि आराम से बातें समझ में आ रही होंगी। जो relation दिया हो उसको तो यहाँ पे लिख लीजिएगा कि आप y इक्वल टू एक इक्वेशन की तरह ट्रीट करना है इसको, और कुछ नहीं करना है। X कहाँ से है भाई, A में से है, यहाँ से x को उठाएंगे, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है इसके अंदर जो अपने को बोला है वो है इसका ग्राफ, यानी कि जो डायग्राम है वो ड्रॉ करना है। तो पहला जो पवित्र काम करना है वो हम ये करने वाले हैं कि हाँ भाई इसका क्या करें, ये करो भाई, ठीक है। अब आपको पता है यहाँ से एक relation डिफाइन है जो कि क्या है, ए से ए के अंदर डिफाइन है, ठीक है। यहाँ पे अब क्या करने वाले हैं हम, यहाँ पे ए के अंदर तो सारे के सारे एलिमेंट रख दो, ये तो एक्स के एलिमेंट है वन टू थ्री फोर और सिक्स तक, यहाँ तक। अब क्या करना है, जैसे जैसे आप इसमें एक्स में क्या रखोगे वन, तो आपके लिए क्या क्या, और इसी में एक, सॉरी यहाँ पे ए से ए में है तो आपको दोनों सेट दिए हुए हैं, तो पहले हम ये वाला भी लिखेंगे वन टू थ्री फोर और फाइव और सिक्स, ठीक है। यहाँ पे अब आप देखिएगा कि क्या क्या आपको दिया हुआ है रोल इसमें। देखिएगा कि वन जैसे आप यहाँ पे पुट करोगे तो वन का किसके ऊपर मैप होगा, वन प्लस वन क्या हो जाएगा टू, टू का क्या हो जाएगा टू प्लस का वन कितना होगा यहाँ पे टू प्लस, यहाँ पे जो बोल रहा है ना ये y इक्वल टू एक्स। अब यहाँ से ये जो x के कोफिशिएंट्स हैं भाई, यानी कि x की वैल्यूज हैं ये सब, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे भाई, x की वैल्यू रखो वन प्लस का वन तो टू। अब यहाँ से दूसरे x की वैल्यू रखो तो टू प्लस का वन इक्वल टू थ्री, और यहाँ से देखिए x थ्री रखोगे तो यहाँ से थ्री प्लस का वन क्या आएगा आपके लिए फोर आएगा।
जब जब भी आप फोर रखोगे तो फोर प्लस का वन क्या आएगा, फाइव आएगा। जब भी आप फाइव रखोगे तो यहाँ पे आपके लिए क्या आएगा, फाइव प्लस का वन क्या आएगा, सिक्स। और आगे यदि सिक्स देखोगे तो सिक्स प्लस का ये सेवन, अब आगे तो सेवन दिया हुआ ही नहीं है तो क्या लिखेंगे भाई, क्योंकि ए सेट के अंदर एलिमेंट कितने, सिक्स तक है। दैट मीन्स यहाँ से अपने पास यहाँ पे ये सेवन है, ये आएगा नहीं, और तो यहाँ से नहीं आएगा तो इसको भी यहाँ से लाइन को भी हटा दो, ठीक है। ये तो इसका मतलब अब आपको बताना है, ये अपने पास डायग्राम ड्रॉ हो चुका है पूरा का पूरा। अब इसी डायग्राम की हेल्प लेनी है, write down the domain element. अब मैंने आपको बताया कि इस relation के अंदर जो इस relation को बनाने में जो काम आ रहे हैं वो सारे एलिमेंट ही क्या होंगे, आपके डोमेन के एलिमेंट होंगे। ये सिक्स वाला डोमेन का एलिमेंट नहीं है, ठीक है। एक जगह ऐसी आएगी जहाँ पे ये सभी क्या होंगे, डोमेन के एलिमेंट आएंगे जो Function में होंगे, ठीक है। वो बात ध्यान में रखना है। वो वहाँ का जो चैप्टर है वो वहाँ पे डिस्कस करेंगे, वहाँ पे क्यों होता है ऐसा वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिएगा अब देखते हैं भाई। तो यहाँ से आपको यदि इसके ऑर्डर्ड पेयर आपको बनाने हैं भाई सेट आर के, तो देख लीजिएगा कि सेट आर के आप ऑर्डर्ड पेयर बनाने में क्या हो, वो हो ना इंटरेस्टेड, तो आपको पता चल जाएगा भाई क्या है कि वन के साथ आपका क्या आ रहा है टू, टू के साथ आपका आ रहा है थ्री, और थ्री के साथ आपका साथ आ रहा है फोर, और फोर के साथ फाइव आ रहा है, फाइव के साथ सिक्स आ रहा है। ये आपके ऑर्डर्ड पेयर का सेट आ गया, इनके एक relation आ गया। अब मैंने बोला है कि इस relation के जो फर्स्ट कंपोनेंट होंगे ये वाले, ये वाले आपके डोमेन कहलाएंगे, ठीक है। ये जो वाइट वाले हैं सब डोमेन के एलिमेंट है भाई, ठीक है। और यहाँ पे जो ये टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये आपके क्या है भाई, रेंज के एलिमेंट है। किसके एलिमेंट है भाई, रेंज के एलिमेंट। और ये किसका एलिमेंट है, ये डोमेन के एलिमेंट है, ठीक है। अब आपको को डोमेन मैंने बोला कि ये जो इधर वाला जो पूरा सेट होता है, यानी कि राइट साइड का ये पूरा सेट क्या होता है आपके लिए, क्या होता है भाई, ये आपके लिए क्या होने वाला है, को डोमेन के लिए। तो पहला काम आपको लिखना है भाई। सेकंड क्वेश्चन आपको पूछ रहा है भाई डोमेन, डोमेन आप अच्छे से बता दो, ठीक है। डोमेन के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं, वो आ रहे हैं आपके लिए वन टू थ्री फोर और फाइव, यही हैं आपके। फिर आपके लिए थर्ड में सेकंड ही है, ये सेकंड के हैं सभी पार्ट, ठीक है, ये सेकंड के हैं। तो यहाँ से अब आपको बताना भाई रेंज, रेंज मैंने यहाँ पे येलो वाला जो भी लिखा है ना वो आपके ये, ये फोर फाइव और यहाँ तक किसके लिए तक है, सिक्स तक है, ठीक है। यहाँ से अब पूरा को डोमेन मैंने बोला कि ये इधर वाला जो पूरा सेट है ये आपका को डोमेन है, ये क्या आपका कोडोमेन। कोडोमेन आते ही क्या होगा, पूरा one two three four five six, ये पूरे के पूरे सेट है। तो ये आपको पहला वाला जो क्वेश्चन है आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा, जिसमें डोमेन कैसे देख रहे हैं, कोडोमेन कैसे देख रहे हैं, रेंज कैसे देख रहे हैं, और उसको देखिए डायग्राम को कैसे ड्रॉ कर रहे हैं, कैसे हम relation को समझ रहे हैं, ये सारी बातें आपको आनी चाहिए भाई। ये जहाँ पे भी आपको कोई दिक्कत आ रहा है तो फर्स्ट जो एग्जाम्पल है आप कमेंट कर सकते हो, यानी कि ये इसका बेसिक पार्ट।